Guys, welcome to Digital Shaquib. इस वीडियो में हम बात करेंगे one of the finest plugin जो बैकअप के लिए यूज़ होता है, या फिर अगर आप एक Website को दूसरे होस्टिंग में डाल रहे हो, होस्टिंग ट्रांसफ़र करना है या Website को इधर से उधर करना है, किसी भी तरीके से बैकअप अगर लेना है आपको Website को, तो one of the finest plugin अगर कोई है, मतलब बेस्ट है समझो, तो उसके बाद ही किसी में कोई कंपैरिजन है, तो वो है all in one W P migration. ये प्लगइन जो है क्या करता है, मैं इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देता हूं आपको। ये पूरे Website को, जो भी आपका Website है उसका डेटाबेस हो या कंटेंट हो, उसको एक सिंगल फाइल में करता है, जिसको वो अपना नाम देता है डॉट डब्ल्यू प्रेस फाइल। समझ में आ रहा है, मतलब एक जिप फाइल जैसा है वो, समझ लो। कोई भी ऐसा बैकअप प्लगइन मेरे हिसाब से नहीं है जो आपको एक फाइल में हर कुछ करके दे, ठीक है। डब्ल्यू पी विविड है वैसा कंपेयर, लेकिन उसमें बहुत सारे चांसेस है फेल होने का, वो मैं आप बाद में डिस्कस करूंगा जब वो प्लगइन में उस पर बात करूंगा। ये एकमात्र आपको बेस्ट प्लगइन मिलेगा जो आपको डेटाबेस और कंटेंट दोनों एक साथ अच्छे से करके बैकअप दे रहा है, सिंगल फाइल। उस सिंगल फाइल को आप कहीं भी एक्सपोर्ट करो, कहीं भी इंपोर्ट कर सकते हो और आपको कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन इसका एक इशू क्या होता है, इशू देखने से पहले मैं आपको एक बता दूं, जैसे यहाँ पे मैंने all in one W P migration install रखा है। आपको क्या करना है, प्लगइन्स में जाना है, ऐड न्यू क्लिक करना है और यहाँ सर्च में लिखना है ऑल इन वन। वो खुद ब खुद सजेस्ट करेगा आपको ऑल इन वन के plugins. All in one serve mask जो है, देखो यहाँ इसका ऑफिशियल Website सर्व मास्क, ये डब्ल्यू पी माइग्रेशन मैंने इंस्टॉल कर रखा है, एक्टिवेट कर लिया। फाइव प्लस मिलियन एक्टिव इंस्टॉलेशन है। इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि इस प्लगइन का सक्सेस uh, कितना अच्छा है, सक्सेस रेट कितना अच्छा है। लेकिन आप इसको प्लगइन्स में, अब ये आपको जब एक्टिवेट कर लोगे तो अब आपको कोई एक्सपोर्ट करना है, मतलब आपको कोई Website को बैकअप लेना है। फॉर एग्जांपल अगर मुझे इस Website का बैकअप लेना है तो मैं इसे एक्सपोर्ट करूंगा और आपका ये पेज खुल जाएगा। इसमें एडवांस ऑप्शन भी है, आप देख सकते हो एक्सपोर्ट टू। अब यहाँ पे देखो F T P, Dropbox, Google Drive, कहीं भी आप इसे लिंक कर सकते हो। मैं फाइल को एक्सपोर्ट कर रहा हूँ तो अब ये एक्सपोर्ट होने है, पूरा Website जो है एक सिंगल डॉक्यूमेंट में एक्सपोर्ट हो जाएगा, एक सिंगल फाइल में एक्सपोर्ट हो जाएगा। और एक्सपोर्ट भी देख सकते हो आप, क्योंकि ये छोटा Website है, बहुत ही फटाफट हो रहा है। Depending on the size, depending on the content, ये मेरा Website जो है पूरा एक्सपोर्ट हो गया है, एक फाइल में क्रिएट हो गया है। अब उसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ अपने लोकल ड्राइव में। तो डाउनलोड करते हैं, सिर्फ 116 MB का है और इसे सेव मार देते हैं। अब देखो ये 116 MB जो भी है, जो इतने भी स्पीड से होगा, ये हो जाएगा मेरा काम। इसे मैं अगर शो इन फोल्डर करूँ तो देखो ये तो टाइम लगेगा, ये वाला जो डाउनलोड हो रहा है ये एक सिंगल फाइल क्रिएट हो रहा है। ये एक single file dot W press, देखो इसका नाम देख पा रहे हो आप, डॉट डब्ल्यू प्रेस, जो भी नाम आप दोगे डॉट डब्ल्यू प्रेस, ये एक सिंगल फाइल जो है एक्सपोर्ट हो गया। अब ये फाइल को आप किसी भी होस्टिंग चेंज कर रहे हो या कहीं भी कर रहे हो, इंपोर्ट कर दोगे तो सारा का सारा Website का कंटेंट आपका इंपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट करना है फर्स्ट टाइम Backup लेने के वक्त और इंपोर्ट करना है। तो अब इसे मैं बंद कर देता हूँ, इसे मैं अभी होने नहीं दूंगा। इंपोर्ट में आते हैं। अभी इंपोर्ट में जब आएंगे तो मेरा जो फ्री वर्जन है वो मुझे सिर्फ 128 MB तक का Website को कर पाएगा। तो मेरा 116 MB था तो मैं फ्री के में काम कर लूँगा। लेकिन जिसका Website बड़ा है 128 MB से, तो उसके लिए वो एक अपना extension बेचता है जो प्रोडक्ट्स में आए Unlimited Extension. आप देख सकते हो $69 पर ईयर है और इस पर Unlimited डोमेन यूज़ कर सकते हो आप। तो क्या आपको ये स्पेंड करना है? नहीं, मैं इस वीडियो में आपको तरीका बताऊंगा कि कैसे ये आप प्लगइन को सिर्फ 299 रुपीज़ में आप इसको यूज़ कर पाओगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। ये लिंक पे जाना है आपको, wordpressguru.shop मेरा Website है। यहाँ पे ऑटो अपडेट है। ऑटो अपडेट मतलब ये GPL वर्जन नहीं है, ये आप डैशबोर्ड से अपडेट भी कर पाओगे, ठीक है। तो ऐड टू बास्केट, इसको आपको परचेस कर लेना है, 299 रुपीज़ है। जैसे ही आप परचेस करोगे आपका ये पेज खुल जाएगा और डाउनलोड शुरू हो जाएगा। नहीं होता है तो इसे क्लिक करके यहाँ डाउनलोड कर लो, ये मेरे वन ड्राइव का लिंक है, और डाउनलोड करके ये वाला extension आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इसे जब डाउनलोड कर लोगे तो मैं बताता हूँ कि अब हम प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू करेंगे, अपलोड कर देते हैं इस प्लगइन को जो आप डाउनलोड करते हो, ठीक है। इसे इंस्टॉल नाउ मार देते हैं, एक्टिवेट कर लेते हैं। अभी देखो यहाँ पे जैसे ही ये एक्टिवेट हो रहा है ये प्लगइन, तो मुझे एक एरर दिखा रहा है कि there is a new version, you may be a victim of software, the licence is likely non genuine और पायरेटेड। इससे आपको घबराने का नहीं है क्योंकि ये वर्जन जो है ना बहुत ही पुराना है। मैं ये प्रूफ करके दिखाऊंगा आपको, आप टेंशन मत लो। बहुत ही पुराना है कंपेयर टू द अभी जो वर्जन उसके चल रहे हैं, इसलिए ये बोल रहा है कि लाइसेंस की जो है हो सकता है नॉन जेन्युइन है, क्योंकि मैंने ये जो जब खरीदा था तो ये बहुत ही पुराना था। उस वक्त ये लोग का कोई ईयरली प्लान नहीं था, ये Unlimited Extension वाला था, Unlimited डोमेन के लिए। तो अभी आपको क्या करना है, अभी मैं आपको प्रूफ करके दिखाता हूँ। अगर कोई भी Website अगर उसमें लाइसेंस की अच्छा नहीं होगा तो क्या वो ऑटो अपडेट होगा? यहाँ पे यहाँ पे अपडेट करने से होगा? नहीं होगा। तो मैं इसमें अपडेट करके देखता हूँ कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
ये देखो, ये कंप्लीटली अपडेट हो गया 2.47 पे। अब जो है आपका ये इस प्रूफ करता है कि ये आपका एकदम जेन्युइन वर्जन है, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि लाइसेंस की अगर काम कर रहा है तो मतलब समझ रहे हो कोई और प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। ये GPL भी नहीं है, इसे आप Unlimited अपडेट कर पाओगे। अभी हम देखते हैं वापस से All In One में इंपोर्ट में कि क्या हमारा ये प्लगइन वर्क कर रहा है। तो ये देखो मैक्सिमम अपलोड साइज जो है वो भी Unlimited हो गया है। तो आपको 299 रुपीज़ में एक सॉल्यूशन मिल रहा है कि आप इसे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, इससे बढ़िया आपको प्लगइन नहीं मिलेगा। फ्लॉलेसली ये वर्क करेगा और मैं प्रूफ कर दिया हूँ आपको कि ये जेन्युइन वर्जन है, कोई भी वायरेट नल्ड वर्ल्ड क्रैक नहीं है। नल्ड होने से तो कभी भी आपको इतना आइडिया होगा WordPress से कि वो डैशबोर्ड से, WordPress के डैशबोर्ड से अपडेट नहीं होगा। तो होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करो, शेयर करो। अगर आपका प्रॉब्लम होता है कुछ तो मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में। और ये प्लगइन आपको बहुत ही हेल्प करेगा आपके WordPress डेवलपमेंट जर्नी में। Thank you so much for watching.